हेलो स्टूडेंट, तो पिछले वाले क्लास में हम वन से लेकर प्रश्नावली फोर का वन से लेकर सेवन तक बताए थे। आज अपन आठ से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अगर आपके पास नई बुक होगी तो उसमें आपको दस में दो क्वेश्चन है, पहला और दूसरा करके दिया हुआ, तो मैं उसे भी बना दूंगा। अगर आपको सेम ऐसा ही क्वेश्चन है फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, अगर नई बुक है तो उसमें भी दिक्कत नहीं है। और नई बुक में चौदह क्वेश्चन नहीं है, पंद्रह क्वेश्चन है। कितना है? पंद्रह क्वेश्चन है। तो मैं पूरा पंद्रह क्वेश्चन सॉल्व करूंगा। ओके जी, ठीक। ये हमारे पास ओल्ड वाला है, इसीलिए आपको जो है इसमें फोर्टीन क्वेश्चन और इस तरीके से है, ठीक है। अगर आपके पास नया वाला है फिर भी कोई दिक्कत नहीं, हम टोटली क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। देखिए यहाँ पर हमारे पास ज्यामिति रचनाएं बनावट चैप्टर का नाम है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर आठ से सॉल्व करते हैं। एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहता है पांच नंबर में। चलिए बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन देखते हैं अपन। देखिए आठ नंबर क्वेश्चन कहता है पांच सेमी भुजा वाले एक समबाहु त्रिभुज, कहता है आपको पांच सेमी की भुजा वाले समबाहु त्रिभुज के अंदर, अंतर्गत मतलब अंदर की ओर एक वृत्त खींचे जो त्रिभुज की भुजाओं को स्पर्श, स्पर्श करता हो, मतलब छूता हो। आप पेंसिल का प्रयोग करेंगे, फिलहाल मैं यहाँ पे आपको कलम का प्रयोग कर रहा हूं, लेकिन आपको पेंसिल का उपयोग करना है, ठीक है। चलिए तो मैं इसके लिए क्या करता हूं, पहले पांच सेमी भुजा वाले एक समबाहु त्रिभुज के अंतर्गत, देखिए बच्चों सबसे पहले आप क्या कीजिए, यहां पर हम एक छोटा काम करते हैं कि पांच सेमी भुजा एक पहले बना लेते हैं, ठीक है। हाँ जी, कोई दिक्कत नहीं है, पहले पांच सेमी का मैं यहाँ पर भुजा वाला बना लेता हूं और ये बन गया हमारा पांच सेमी। इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं, तो कोई भी ऐसे करके पांच सेमी बना सकता, बिल्कुल बिल्कुल यही आपको भी करना है। तो ये पांच सेमी का भुजा वाला बन गया, ठीक। अब अपन इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले परकाल से इसको माप लेंगे जी। और मापने के लिए क्या करेंगे, छोटा सा काम है, पाँच सेमी तो ये हमारा एगो हो गया। दूसरा काम है इसको माप लीजिए, ठीक। और पाँच सेमी की बात हो रही थी, ओके जी। ओहो, लेकिन एक चीज़ है बच्चे, अगर आप इसमें थोड़ा सा भी गड़बड़ करते हैं तो फिर आपका ये कटेगा नहीं, और नहीं कटेगा तो फिर समझिए क्या हो चुका है, कुछ ना कुछ एरर हो चुका है। और एरर करना नहीं, क्योंकि आपको भुजा के अंतर्गत करना है। देखो मैं छोटा सा भी अगर इसको थोड़ा सा भी बोल रहा हूँ, थोड़ा सा भी, मैं देखो बड़े प्यार से इसको कर रहा हूँ। देखिए पाँच सेमी, मैं इनको क्या करूँगा, अब इनको काट दूंगा यहाँ से। देखिए इस पॉइंट से, अच्छा इसमें जो है यहाँ से अपन ले रहे हैं, थोड़ा सा इधर उधर हो जाता है, तो इससे क्या इसमें होगा कि आप अगर त्रिभुज के अंदर आप वृत्त खींचेगा तो वो वृत्त क्या होगा, स्पर्श नहीं करेगा, किसी को स्पर्श करेगा, किसी को स्पर्श नहीं करेगा, ये चीज़ हो जाता है अगर इधर उधर हो जाता है, और ये हो जाता है, लेकिन क्या किया जाए, लेकिन फिर भी तो बनाना पड़ेगा। हमें यहाँ पर से पाँच सेंटीमीटर की बात हो रही है, यही ना। चलिए यहाँ से और इसको मिला दीजिए, ठीक है, मिल जाएगा तो बेहतर है, मिला दिए अपन। और यहाँ से अपन इनको भी मिला देंगे, ठीक है। हाँ जी, तकरीबन देखिए थोड़ा सा <laughs> ये ऊपर जा रहा है, यही ना बोले थोड़ा थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है। यस, एक छोटी सी चीज़ है ऐसा कर देती है। लग रहा है थोड़ा सा छोटा बड़ा, नहीं फिर भी मैंने बना दिया, आप इस पर ख्याल करें। पाँच सेंटीमीटर ये भी, ये भी पाँच सेंटीमीटर, ये भी पाँच सेंटीमीटर, क्योंकि हमें पाँच सेंटीमीटर भुजा वाला समबाहु त्रिभुज है, क्योंकि तीनों बराबर होगा, बिल्कुल बिल्कुल तीनों बराबर होगा। अब, अब यहाँ से एक और छोटा सा काम अपन कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं मुझे ये बताइए? कुछ नहीं, इसके अंदर एक वृत्त खींचना। तो वृत्त तो डायरेक्ट तो नहीं खींच सकते, इसके लिए तो कुछ और करना पड़ेगा। बस इनके लिए पहले एक एंगल काटिए। यहाँ से मैंने एक, देखिए कहाँ से लिया, यहाँ से लिया और मैं इनको छोटा सा यू कर दिया और मिला दिया, ठीक। और यहाँ पर भी मैं एक एंगल काट लेता, इस वाले पर भी, ठीक है, हाँ जी। अब काटने के बाद देखिए ये हो चुका है। मैं इससे एक क्या कर लेता हूँ, थोड़ा सा चीज़ है, मैं बाहर के, आप अंदर में भी यहाँ पर भी कट कर सकते हैं, बाहर में भी कर सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं। मैं यहाँ इस पॉइंट से मैंने यहाँ पर एक कट कर दिया और इसको इस पॉइंट से अपन कट कर दिया, ठीक है। चलिए, और इस पॉइंट से देखिए मैं यहाँ पे रखता, अंदर में भी कट कर सकते हैं, इसको यहाँ से कट कर दिया, इसको अपन यहाँ पर भी कट कर दिया। सर ये तो बहुत आसान था कट करना, हाँ बिल्कुल आसान था, बिल्कुल आसान था। और इसके बाद आपको क्या करना है, इसमें मिला देना। देखो मैं कितना प्यार से इसको मिलाऊंगा जी, ये पॉइंट है, देखो वैसे इधर उधर हो जाता है, लेकिन क्या कीजिएगा फिर भी आपको यहाँ पर मिलाना पड़ेगा। मैं अच्छा ऐसे थोड़ा सा और इधर है, देख लो, एक बराबर होना मांगता जी, हाँ मैंने इनको मिला दिया, इससे तो कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक, ओके जी। इससे हमको ना सेंटर मिल जाएगा, जिससे कि अपन क्या करेंगे, एक वृत्त खींच पाएंगे। देखिए मैं ये वाला पॉइंट है, हाँ, और यहां से अपन क्या करेंगे, एक वृत्त खींचेंगे इस तरीके से। चलिए पाँच सेंटीमीटर। अब इसका नामकरण भी कर सकते थे, ए बी अगर इसका नाम देते तो ये आपका ए बी सी होता, अगर बी सी नाम देते तो फिर ये आपको ए। तो इस तरीके से अपन क्या कर दिए, इनका हमने काम कर दिया, ठीक है सर। अब मुद्दे की बात है कि इसके अंदर वृत्त खींचना, यही थोड़ा सा पॉसिबल नहीं हो पाता। पेंसिल का जरूर प्रयोग करिएगा, कलम करके फिर मामला गड़बड़ा मत दीजिएगा, ठीक। तो देखो, अब देखो ये हकीकत क्या है कि ये इसमें टच होना चाहिए तीनों में, एक ये और ये। देखो मैं अगर इनको मिला दूं तो कुछ इस तरीके से ये क्या होगा, टचिंग के साथ आएगा। ये देखो ये, ये तो टेढ़ा हो गया जी, हाँ देखो मैं देखो ना कितना प्यार से इनको मिलाया। इसका मतलब है कि ये जो टच हो रहा है बच्चे, ये इसलिए हो रहा है, अगर आपसे ये टच नहीं हो रहा है, यहाँ पर देखो ये टच हो रहा है ना, अगर इस पॉइंट पे टच नहीं हो रहा मतलब आप कहीं ना कहीं क्या किए, थोड़ा सा थोड़ा सा कहीं किए। सर जी अगर फिर भी नहीं हुआ, एग्जाम में बना दी तो सर इसको काट काट के एकदम परेशान हो जाएंगे। लेकिन मैं एक चीज़ बता देता इनके लिए, यहाँ पर आपने जो बनाया ना, अगर ना होता हो तो थोड़ा सा इधर उधर भी लेकर आप इधर उधर खसका के भी आप कर लीजिएगा एग्जाम में, बार बार काटिएगा नहीं, ठीक। हाँ हाँ, अगर देखिए यहाँ से नहीं मिला तो थोड़ा सा इधर बढ़ा के, मतलब इधर उधर करके कर दीजिएगा, फिर बाद में ये कर दीजिएगा। सेंटर आपका वही है, कौन सा वो नाप के ही बनाएगा, ऐसा कोई नहीं होता, आप ऐसा कर लीजिएगा, ठीक है। अगर ऐसा होता है, नहीं होता तो ख्याल करिएगा कि पूरा पूरा एक्यूरेट लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट ये मिलेगा। देखिए मिला ना हमसे, आपसे भी मिलेगा, ठीक। तो चलिए, अच्छा इसका रचना के चरण है, मैं वो लिख देता। चलिए देखिए ये हमारे पास रचना के चरण। रचना के चरण में हमने कुछ नहीं किया, बस छोटा सा काम है, जो काम किया उसी को लिखे। ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर लिया, ए सी बराबर भी पाँच सेंटीमीटर और बी सी बराबर भी पाँच सेंटीमीटर लिया, जो इस प्रकार A B B C A C बराबर हो चुका है। नहीं, बराबर होने से एक फायदा हुआ कि जो समबाहु त्रिभुज का निर्माण हो गया। त्रिभुज ए बी सी क्या बना, समबाहु त्रिभुज। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन कह रहा था कि भाई साहब समबाहु त्रिभुज के बनाइए। फिर कहता है, फिर हमने आगे जो काम किया उसको लिखा। बिंदु ए से मैंने एक रेखा खींचा वाई, देखो ना, बिंदु ए से तथा बिंदु बी से एक रेखा खींचा जो ए वाई तथा बी एक्स, ए वाई और ये बी एक्स, एक्स मान लिए तो बी एक्स है। केंद्र ओ से त्रिभुज के अंतर्गत, अच्छा मैं यहां से इस क्वेश्चन को ही कॉपी करने की कोशिश की है और ज्यादातर हम ऐसा ही करते हैं और आपको भी करना चाहिए क्योंकि क्वेश्चन के अनुसार ही हमको आंसर लिखना होता है। तो देखिए त्रिभुज के अंतर्गत एक वृत्त खींचे, मैंने वैसा लिखा, केंद्र ओ से त्रिभुज के अंतर्गत एक वृत्त खींचा जो त्रिभुज के भुजाओं को, जो त्रिभुज के भुजाओं को क्या करता है, स्पर्श करता है। स्पर्श का मतलब होता है छूता है, स्पर्श करता है, स्पर्श करे। ऐसा ही मैंने क्वेश्चन को ये रचना के चरण भी कर दिया, ठीक है। बस तीन पॉइंट चार पॉइंट इसमें लिख दिए हैं, बस आप इतना लिखिए आपको पांच नंबर मिलेगा, ठीक है। ये आठ नंबर क्वेश्चन था। आइए अगले क्वेश्चन हमारे पास नौ नंबर है, उनकी बात कर लेते हैं। ये कोई खास नहीं है, ये भी बहुत प्यारा चीज है, बहुत मरतबा पूछा हुआ है। हाँ हाँ, इसको भी बहुत मरतबा पूछा हुआ है। कहता है डेढ़ इंची त्रिज्या वाले वृत्त के केंद्र से दो इंची की दूरी पर एक बड़ा बिंदु से वृत्त पे स्पर्श रेखा खींचे। अच्छा एक ही स्पर्श रेखा बोला खींचने के लिए, तो इसके लिए मामला कुछ नहीं है, बस बहुत आसान है। देखिए कैसे अपन क्या करते हैं, छोटा सा काम करते हैं, सबसे पहले वृत्त ले लेते हैं। वृत्त के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, डेढ़ इंची। बच्चे आपको बोल दिया डेढ़ इंच, कितना बोला है, डेढ़ इंच, ठीक है, ये चीज है। तो मैं यहां पर से इसको पकड़ूंगा, ये सेंटीमीटर, this is इंची, इंच की बात इधर से हो रही है। आप एक लिए, ठीक है जी, एक हुआ और एक एक डेढ़, ये यहां लेंगे तो दो हो जाएगा, डेढ़ आपको यहीं तक होगा। देखिए यहां से हमने यहां तक डेढ़ इंची का आप एक वृत्त खींचिए, वृत्त खींच लीजिए, ऐसे करके खींच दे, ठीक है, खींच लीजिए भाई साहब, इसमें कौन बड़ी बात है। यूं करके आप <laughs> ये कभी-कभी जो होता है कि ये कभी-कभी नहीं, मतलब उलट गया, ये पॉइंट था, हाँ जी, मतलब जगह छोड़ देने पर ऐसा हो जाता है, ठीक। आप तो समझदार है, ये चीज़ तो समझ में करते हैं, ठीक है।
हो गया। ये आपको सेंटर ऑफ द ओ मिला, नहीं ओ, ठीक। कहता है आपको इतना काम करने के बाद, कहता है डेढ़ इंची का ना, डेढ़ इंची का दो इंची की दूरी पर, दो इंची आप इधर ले सकते, दो इंची आप इधर ले सकते, आपकी इच्छा जिधर लीजिए, इससे कोई मतलब नहीं है। दो इंची, मैं इंची के लिए इधर जाऊंगा और एक इंची और एक दो इंची, मतलब बाहर की ओर हम लोग क्या करते हैं, दो इंची की एक रेखा खींच देते हैं यहां से ना, हाँ जी, एक सीधा ऐसा आप रेखा खींच लीजिए, दो इंची हो गया, ये दो इंची का रेखा खींचे। अब बोला जा रहा है दो इंची के रे, रेखा से दूरी पर एक बड़ा बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखा खींचे। आप यहां से डायरेक्ट वृत्त पर स्पर्श रेखा खींच सकते हैं इस तरीके से। सर अगर मैं इसको आ, मन में कहीं डॉट होगा, क्या वो बोला, ये देख लीजिए, इसमें बोला गया है दूरी पर एक बड़ा बिंदु से एक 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 स्पर्श रेखा खींची, हमने इसलिए एक स्पर्श रेखा खींचा। मन में क्वेश्चन होगा सर अगर हम लोग यहाँ से इसको लंब समद्विभाजक करते, यहाँ से लंब समद्विभाजक करते, फिर करके एक काटते, फिर सेंटर से फिर एक छोटा सा वृत्त खींच के ऐसे भी कर सकते, फिर भी कट पॉइंट वैसा ही मिलेगा। हाँ जी, जैसे मैं बत, मैं बताता एक चीज़, चलिए ठीक है, मैं अगले वाला में वैसा ही बताऊंगा क्योंकि इसमें भी दस नंबर में भी वैसा ही चीज़ है, ठीक है। तो चलिए मैं इसको पहले रचना के चरण, इस, इसमें रचना के चरण क्या लिखे, इसमें तो बहुत आसान है लिखना। चलिए देखिए, रचना के चरण में लिखा डेढ़ इंची का एक वृत्त खींचा, हमने ये डेढ़ इंची का एक वृत्त खींच दिया, ठीक है। वृत्त के केंद्र ओ को नाम दिया, इसका केंद्र ओ नाम दे दिया, ओ है। केंद्र ओ से दो इंची की दूरी पर, ये इंच कितना बच्चे, दो इंची की दूरी पर एक रेखाखंड खींचा जो नाम क्या है, पी है। बड़ा बिंदु, बड़ा बिंदु पी से एक स्पर्श रेखा खींचा। मन में क्वेश्चन होगा सर दो क्यों नहीं खींचे, क्योंकि यहाँ पर एक बोल रहा था, दूसरा वाला में दो बोल रहा है तो मैं दो खींचूंगा, ठीक, ओके जी। अच्छा दूसरा वाले में दो है तो मैं, अच्छा एक चीज है, इनको आप इस तरीके से भी बना सकते थे। देखिए अगर आप डेढ़ इंची का यहाँ से ले रहे हैं, हाँ तकरीबन ये आपको डेढ़ इंची, देखो डेढ़ इंची का आप इसको लंब समद्विभाजक करके भी बना सकते थे, ठीक है। ओ हो हो यूं, ओके जी, ये हो गया डेढ़ इंची का विड्थ, ठीक है। हाँ जी, बाहर में कितना बोला गया था, दो इंची की दूरी पर। अगर आपको इस तरीके से अगर आप बनाते तो इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और दोनों में वही चीज़ होता, कोई फर्क नहीं होता, ठीक, ओके जी। अब अब ये हो गया, ठीक है। इसके बाद हम लोग एक काम कर लेते हैं, मैंने इनको बना दिया, ये ओ नाम दे दिया, इसका दो इंची नाम दे दिया। और वृत्त पे स्पर्श रेखा खींचने के लिए आप इससे जस्ट बड़ा, हाँ एक यहाँ और इससे यहाँ भी आप ऐसे करके कट करके भी आप निकाल सकते हैं। ओ यार इससे थोड़ा बड़ा लेते हैं ना, हाँ लंब समद्विभाजक के लिए एक यहाँ और दूसरा ऊपर आ रहा है, <laughs> ठीक है, और यहाँ और इसको यहाँ, मतलब आपसे जो यहाँ से जो लंब समद्विभाजक आपने खींचा, ये पॉइंट आप चाहते तो इनको ऐसे करके मिला भी सकते हैं, लेकिन आप पॉइंट भी निकाल सकते हैं। फिर इसको हम लोग यहाँ से क्या करेंगे, कट पॉइंट निकाल लेंगे, ठीक इस तरीके से, मतलब इस तरीके से कट पॉइंट भी आप निकाल सकते हैं। नहीं, हाँ जी, एक बराबर होना चाहिए, ठीक। यार ये हमेशा भाग जाता है, देखो फिर जगह छोड़ दिया ये, हाँ जी इस तरीके से था, बड़ा अजीब लॉजिक है, घसक घसक जाता है, ठीक। ये मैंने एक वृत्त इस पर भी बना दिया, हालांकि वृत्त नहीं बोला गया था, इसके लिए हम सिर्फ कट पॉइंट, ये जो कट पॉइंट निकला आप चाहते तो ऐसे, बस मैं बता रहा हूँ जी वो हो गया, ऐसे आप मिला सकते हैं, क्योंकि कुछ बुक में ऐसे भी बनाया जाता है नहीं, इसीलिए हम बता दिए। ये वही चीज़ है, हाँ जी, ये थोड़ा सा कट कुट इसमें ज़्यादा हुआ, ये आप डायरेक्ट है तो इस तरीके से बनाए बेहतर रहेगा। देखिए 10 का पहला नंबर क्वेश्चन, अगर मैं इन क्वेश्चंस की बात करूं तो बहुत आसान है, क्योंकि इसमें भी वही चीज़ है। सर इसमें तो आपको 10 में एक ही क्वेश्चन है, एक्चुअली नयका बुक में इसी को पहला कर दिया है, एक और सेम क्वेश्चन है, बस मैं उसको भी बता दूंगा। तो 5 सेंटीमीटर की त्रिज्या, देखो 5 सेंटीमीटर है और 8 सेंटीमीटर की दूरी पर, तो मैं एक काम करता हूँ, इनको 5 सेंटीमीटर का वृत्त खींच लेता हूँ जी, हाँ जी 5 सेंटीमीटर लेके, इंची नहीं है ये 5 सेंटीमीटर है, अच्छा थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो रहा है तकरीबन ये, तो मैं यहाँ से यूँ करता हूँ, इस तरीके से मिला देता हूँ। बड़ा गड़बड़ हो गया जी, कहाँ से लिए थे ये पॉइंट था क्या, पता नहीं कहाँ चला गया। हम्म, पेंसिल का प्रयोग करें, देखिए गड़बड़ हो गया ना, अगर पेंसिल का प्रयोग करते तो गड़बड़ नहीं होता, ठीक है। मैं ऐसा करता हूँ यहाँ पर ले लेता हूँ, ठीक, पेंसिल का प्रयोग करेंगे बेहतर रहेगा। वाह क्या 5 सेंटीमीटर का वृत्त बना है, गजब है, ठीक, सेंटर यही है ना, ठीक बन गया। इसके बाद हमको क्या करना है, इस पे कहता है बच्चे आप 8 सेंटीमीटर की दूरी पर दो वृत्त खींचे। मैं यहां से ले लेता हूं 8 सेंटीमीटर की दूरी पर, ठीक, 8 सेंटीमीटर की दूरी पर, ये हो गया 8 सेंटीमीटर की दूरी पर, ठीक है। नामकरण आप इसका कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ये ओ है तो ये पी नाम दे दीजिए। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, दो वृत्त खींचना, एक यहां पर वृत्त खींच दीजिए, हाँ जी, हो गया, वृत्त खींच गया। एक यहाँ पर भी कट पॉइंट निकाल के भी अगर वृत्त खींचते तो ऐसा ही खिंचाएगा, क्योंकि वृत्त तो एक ही किसी यहीं पर ना खिंचाएगा जी, अगर बाहर बाहर से खींचेगा तो। ठीक, दो वृत्त बोला था खींचने के लिए, मान लीजिए ये एक्स है और ये वाई है, टेंजेंट भी नाम दे देते हैं, मतलब टी वन टी टू ऐसे भी अगर नाम दे दे तो कोई दिक्कत नहीं होता, ठीक, हो गया ये। बस जो हमने पीछे काम किया तो वही रचना के चरण में भी लिखना है, लिख दे हम तो चलिए लिख देते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। रचना के चरण, चलिए थोड़ा सा लैंग्वेज लिखना पड़ेगा तो मैं इसे पॉज कर देता हूँ। आइए रचना के चरण में देखिए हमने क्या लिखा, हम कि पाँच सेंटीमीटर का एक त्रिज्या वाला वृत्त खींचा, केंद्र ओ से पी बिंदु बढ़ा बिंदु पी रेखा खींचा, या ओपी भी नाम दे सकते हैं। तीसरा काम, बढ़ा बिंदु पी से वृत्त पर दो स्पर्श रेखा खींचा जो पी एक्स से पी वाई है। बस इतना ही काम किए तो इतना ही लिखे, ठीक। तो ये हो गया। सर दस का दूसरा भी आप कह रहे थे, हाँ जी दस का दूसरा है, मुझे नहीं लगता मुझे वो बनाना पड़ेगा, ठीक। एग्जाम में पूछा होगा इसलिए जो है ना बुक में ऐड कर दिया गया होगा। कहता छः सेंटीमीटर की त्रिज्या का एक वृत्त खींचे, केंद्र से दस सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित एक बिंदु पर वृत्त पर स्पर्श। सेम क्वेश्चन है बच्चे, अगर हम ना भी बनाए तो हो सकता है, लेकिन मैं वृत्त बना देता, बाद बाकी सब कुछ सेम है, ठीक। तो चलिए मैं इनके लिए क्या कर लेता, एक आपको पहले छः सेंटीमीटर बोला है तो मैं छः सेंटीमीटर ले लेता यहाँ से। देखिए ये हमारे पास छः सेंटीमीटर हो गया, छः सेंटीमीटर। देखो जी छः सेंटीमीटर, वो तेरी क्या बड़का बन रहा है, वाह, ये पॉइंट है शायद, हाँ जी ठीक। यही चीज़ है, आपको इस तरीके से क्या करना है यहाँ पे बना देना है। पेंसिल का प्रयोग करेंगे वरना मामला गड़बड़ा जाएगा। हाँ बिल्कुल पेंसिल का प्रयोग करिएगा। और 10 सेंटीमीटर की दूरी पर, 10 सेंटीमीटर किधरों ले सकता है, ऐसा नहीं कि हम जिधर ले रहे उधर ही, नीचे भी ले सकते हैं। 10 सेंटीमीटर की दूरी पर, 10 सेंटीमीटर की दूरी पर। अब यहां से बोला गया है कि दो स्पर्श रेखा खींचे, मैं यहां से इसको मिला दिया गया, एक स्पर्श रेखा और एक स्पर्श रेखा इधर। अच्छा इधर कुछ ज्यादा बढ़ गया तो ऐसे नहीं करना है, हाँ जी बन गया, दो स्पर्श रेखा खींचा गया। बस यही तो करना था। ये ओ नाम दे दीजिए, ये पी नाम दे दीजिए, और ये एक्स और ये वाई नाम दे दीजिए, जो नाम देना आप दे दीजिए, ठीक। फिर इसमें वही सेम टू सेम रचना के चरण लिख दीजिएगा, नहीं कि 6 सेंटीमीटर का एक वृत्त खींचा, केंद्र ओ से बड़ा बिंदु पी जो 10 सेंटीमीटर का लिया, और बड़ा बिंदु पी से पी एक्स और पी वाई दो स्पर्श रेखा खींचा, बन गया ये क्वेश्चन। चलिए 11 नंबर क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है, उसे सॉल्व करते हैं। हमारे पास क्वेश्चन नंबर 11 कहता है 4 सेंटीमीटर की त्रिज्या का एक वृत्त पर स्पर्श युग्म में खींचे जो 60 डिग्री का कोण बनाती है। देखो सबसे पहले आपको क्या करना बच्चा, इसमें 4 सेंटीमीटर ले लेना है। देखिए मैंने 4 है चार सेंटीमीटर। <laughs> थोड़ा सा ये टेढ़ा लग रहा है हमको, चार सेंटीमीटर ही लेना है, ठीक। चलिए मैं क्या करता बच्चे, यहाँ पर चार सेंटीमीटर का एक वृत्त खींच लेता, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, नहीं कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। मैं चार सेंटीमीटर का वृत्त खींच लेता, हुआ खिंचाया, देख लीजिए चार सेंटीमीटर हमने खींच दिया भाई, ठीक है सर, आपने खींचा, बहुत खुशी की बात है। इसके बाद क्या बोला है कि साठ डिग्री, ओ तेरी साठ डिग्री के लिए मैं क्या करता है, इसको तो सबसे पहले ये इसको यहां पहले मिला दीजिए पूरा सर, सीधा ऐसे टेढ़ा करके नहीं, कोई दिक्कत नहीं भाई, आपकी इच्छा। साठ डिग्री का आपके साथ काम करना है इस पॉइंट पर। तो सबसे पहले यहां पर 120 डिग्री एंगल बनाइए ताकि ऊपर कटे, हाँ जी, तब ना नीचे साठ डिग्री का बनेगा, ठीक। ऐसे करके भी काट सकते हैं, यहां से भी लेके काट सकते हैं। आप चाहते तो नहीं सर हम यहीं पर 120 डिग्री बनाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं, आप यहां पर भी 120 डिग्री बना सकते हैं। देखो मैं कैसे यहां पर अगर बनाते हैं तो ऐसे देखो, एक वृत्त को मैंने ऐसे करके खींच दिया, ऐसे खींचा और दो कट मारेंगे ताकि 120 बन जाए। देखिए एक यहां पे 60 और एक यहां पे 60 बन गया 120, और इस वाले लाइन को आप मिला दीजिए, ठीक है जी, ठीक मिल गया ये, ये जो आपको बना 120 डिग्री बन गया। क्लियर सर, इसमें तो कोई बड़ी बात नहीं, बड़ा आसान था, ठीक है, आसान है तो बहुत अच्छी बात है। फिर आपको यहाँ पे एक सौ नब्बे साठ डिग्री बनाना है, तो सबसे पहले आप यहाँ पे नब्बे डिग्री बनाइए। कितना? नब्बे डिग्री। नब्बे डिग्री के लिए आपको क्या करना है, इसको देखो ना मैं कैसे मिला रहा हूँ, ऐसे करके आप काट लीजिए, ठीक है सर, काट लेंगे। इसके बाद देख लीजिए मैं घुमा घुमा के बता रहा हूँ, पूरा समझिए। यहां से वापस ये साठ हुआ, यहां से फिर एक काटिए, साठ साठ एक सौ बीस काटे, ठीक है सर। फिर इसके बाद यहां से आप नब्बे, जो काटने का तरीका यही है, तो इस तरीके से ही काटिएगा नब्बे, ठीक, हाँ जी, ये नब्बे कटा। सेम यहां पर भी इस पोजीशन पर भी आपको नब्बे डिग्री का एंगल बनाना है, मतलब यहां पर से अपन एक वापस से हम क्या करेंगे, एक कट लगा, अरे यार ये तो भाग जाता अपने पोजीशन से, इस चीज को आप ध्यान देना है, ठीक, अपने पोजीशन से नहीं भागना चाहिए। अगर ये चुट्टा भाग गया तो मामला गड़बड़ा देगा, देखो, ठीक है। इस पॉइंट से साठ, ये वापस से साठ कटा, और ये और ये नब्बे हो गया। अब देखिए पहले तो मैं इसको यहां से मिला देता जी, देखो ना कितना प्यार से मिलाता हूं। मिलाने के लिए मैं यहां से पेंसिल का प्रयोग करिएगा, हाँ जी मिला दीजिए। अभी जहां तक गया हो, ठीक, यहां मैंने खींचा और वापस से हम लोग इनको भी मिलाएंगे। ये देखिए इस पॉइंट को इससे, हाँ जी दिख रहा है ये वाला, हाँ जी, इसको यहाँ पर मिल जाएगा, फिर आपका बन जाएगा। ये देखो ये जो हमारे पास बना, ये एंगल लेके जो उतरा है, इस एंगल को ही आप 60 डिग्री नाम दीजिएगा। कितना डिग्री नाम दीजिएगा इसको? 60 डिग्री। ये 60 डिग्री का आपका बना, ठीक है सर। 45 मतलब ये 90 पे काटे, इसको भी 90 पे कट किए, ठीक है। अब इसका नामकरण कर देते हैं, इसको ओ नाम दे दीजिए, इसको ए नाम दे दीजिए, तब ना ये ओ ए बी 120 डिग्री बोल देंगे। और इसका नाम क्या दे दें? <laughs> जो नाम देना पी क्यू जो लिख दीजिए, पी नाम दे दीजिए। इसको मिटा लीजिएगा आगे का। सर आप तो नहीं मिटाए, मेरे पास तो पेन था, मैंने पेन से बनाया, आप पेंसिल से बनाएंगे, हाँ जी एग्जाम में भी। अब इसका रचना के चरण है, मैं वो लिख देता, बहुत आसान है। देखिए ये हमारे पास रचना के चरण, असल में मैंने इसमें चार पॉइंट लिखा। देखिए क्या है, बहुत आसान है। चार सेंटीमीटर का एक वृत्त खींच दिए, ठीक है जी। ओ को केंद्र लेकर 120 डिग्री खींचे तो उसी को लिखे एंगल ए ओ बी 120 डिग्री लिया। बिंदु ए पर 90 डिग्री अभी बनाए थे, बी पर भी 90 डिग्री बनाया, दोनों को एक ही साथ लिखे 90 डिग्री तथा बिंदु बी पर भी 90 डिग्री का कोण बनाया, ठीक है सर। चौथा पॉइंट, अब बिंदु ए से एक रेखा खींचा तथा बिंदु बी से भी एक रेखा खींचा, जो बिंदु पी पर क्या करता है, कट करता है, जो इस प्रकार 60 डिग्री का क्या बना, कोण बना। सर इतना ही लिखेंगे, बन गया जी, कितना लिखिएगा, बहुत है, ठीक। तो चलिए बारह नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन काफी मरता एग्जाम में पूछा हुआ, बढ़िया से बना है, ठीक है। आप सोचेंगे कि नहीं सर हम ये बना देंगे, ये ना लिखेंगे, यार दो चार पॉइंट लिख दो, इसमें क्या जाता आपका। देखिए हमारे पास बारह नंबर क्वेश्चन कितना इंटरेस्टिंग है। देखो ये एग्जाम में पूछा हुआ, ये भी, ये बोले ना आप आठ के बाद जो भी क्वेश्चन है ये सब काफी इंपॉर्टेंट में गिनती आता है। एबीसी एक त्रिभुज बनाइए भाई, ए बी का 6 सेंटीमीटर, बी सी 8 सेंटीमीटर, बी 90 degree, B D और ए सी पर लंब खींचे। यार जैसे बोलता वैसा कीजिएगा, अपने मन से कोई काम नहीं। बी सी डी से फिर गुजरता वृत्त खींचे, इस पर ए बिंदु पर स्पर्श रेखा भी खींचना है। क्या खींचना है? स्पर्श रेखा। ऐसा नहीं कि ये सब खींच दे स्पर्श रेखा, नहीं, जो बोला वो करना पड़ेगा आपको। क्या कीजिएगा, कर दीजिए, क्या दिक्कत है इसमें। आइए हम बताते हैं इसको, ठीक। मैं इसमें देखिए मैं क्या कर चुका हूं, ये छोटा सा काम है बच्चे, मैंने एक चीज है मैं लिख दिया इनको। इसमें कहता बच्चे ए बी बराबर का पहले 6 सेंटीमीटर लीजिए। मैं यहां से क्या करता है, इसकी मदद से ए बी बराबर 6 सेंटीमीटर, बी सी बराबर 8 सेंटीमीटर, ठीक। तो चलिए, और बी को 90 डिग्री बनाना, इसलिए हम लोग बी सी वाले को लेंगे। हाँ, इससे आपको कोई आपत्ति नहीं होगा, मुझे उम्मीद है। बी सी बराबर 8 सेंटीमीटर लीजिए, मैं यहां पर ले लेता, ठीक है, ले लीजिए सर, इसमें कौन बड़ी बात है, 8 सेंटीमीटर।
ये लीजिए, मैं आठ सेंटीमीटर का खींच दिया। नाम इनका क्या है? बी सी, बी और सी। क्लियर? ओके सर, ये सब तो क्लियर है। ए बी छः सेंटीमीटर, ए बी का वैल्यू छः, ए बी ऊपर की ओर, लेकिन खुशी की बात है बी को 90 डिग्री पहले बनाइए, तो मैं तो 90 डिग्री के लिए ओ हो हो, फिर मजा आएगा काटने में ना, फिर मजा आएगा। देखो ना, ये मैं इनको यूं मिला दिया, ठीक, और इनको बना दिया एक, साठ, एक सौ बीस, ये वाला पॉइंट और इस वाले पॉइंट को मिला दीजिए। और ये मिलने के बाद ए बी छः सेंटीमीटर, मैं खुशी की बात है भाई छवे काट ही देता, ले ही लेता, एक के मरता में खेल खत्म नहीं। हाँ जी ठीक, मैं ऊपर की ओर सिक्स ही लिया, ठीक है, क्योंकि हमको बोला था बाबा ए बी लोगे ना तो छवे लोगे, तो मैं बी और इसका नाम दे दिया ए, और ये कितना छः सेंटीमीटर। <laughs> मजा आया, आना ही चाहिए। उसके बाद अब क्या था, अच्छा एक बात है, त्रिभुज तो बनाना पड़ेगा क्योंकि त्रिभुजे बोला था बनाने के लिए, ठीक है, तो मैं इस वाले पार्ट को इससे मिला देता जी, ये तो आपको भी मिलाने आता होगा, ऐसे करके मिला कर दीजिए क्योंकि मिलन जरूरी है, मिलन जरूरी है, मिल गया। इसके बाद कहता बउआ रे D B D A C पर लंब खींचे, बउआ ये हमारा ए सी हुआ, ए पे लंब खींचे, लंब का मतलब परपेंडिकुलर, अब परपेंडिकुलर ना, ठीक है सर खींच दीजिए। आप चाहे तो डायरेक्ट इस तरीके से भी इस पर देखो ना मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ऐसे करके सीधा करके ऐसे कहां पर खींचे, इसको इधर खींचे, यहां पर खींचे, ऐसे आइडिया नहीं मिल रहा, या फिर सीधा सीधा खींचे, आइडिया नहीं मिल रहा तो एक छोटा सा काम कर सकते हैं, थोड़ा सा इसमें कचरा कर सकते हैं, कचरा का मतलब गंदा, देखो यूं कर सकते हैं कि आप यहां पर से एक चाप ले लीजिए, ठीक, ओके, थोड़ा बड़ा कर दीजिए। ये देखो ना मैं क्या कर क्या रहा हूं यार, वो भी तो ध्यान से देखना। इस चाप को मैंने ऐसे करके मिला दिया, ठीक, हाँ जी, कोई जबरदस्ती नहीं है, ये मिला दिया। सर ये नहीं मिलाएंगे तो नहीं चलेगा, डायरेक्ट भी तो यहाँ पे लंब खींच सकते, खींच सकते, कोई दिक्कत नहीं है। इस वाले चीज को इससे थोड़ा सा मैं इतना ले लेता, हाफ, मैं इनका कट कर दिया। ये कट करने का कोई फायदा बच्चे, ये कट करने का एक फायदा यूं हुआ कि मुझे एक ये जो है एक्चुअली मुझे रियल का परपेंडिकुलर जो मुलाकात हुआ है यहां से यहां तक, मुझे ये एक चीज पता चल गया कि नहीं भाई यहीं पर ये होगा, और ये हमारा क्या बन गया परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर नहीं हुआ, 90 डिग्री है ना रे भाई, देखो ना है एसी पे, एसी पे 90 डिग्री नहीं है, एसी पे है ना भाई, 90 डिग्री है ना, हाँ यही बोल रहा था बउआ रे, डी वाला जो बिंदु लेबू ना, कह दिया कि भाई एसी पर तू 90 डिग्री आ ली है, मैं इनका नाम दे दिया डी। अभी भी किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, मुझे लगता है जितना प्यार से बताया हो जी, हाँ जी ठीक।
अब ये चुट्टा कहता है बी सी डी से गुजरता वृत्त, डी भी बोल दिया था ना इसलिए खींचना पड़ा। ये बी है, ये सी है, ये डी है, इनसे गुजरता वृत्त खींचे। बाबा वृत्त खींचने का, अब वृत्त खींचोगे कैसे? कोई पॉइंट सेंटर मिलेगा तब ना वृत्त खींचोगे। सेंटर बनाने के लिए हम लंब समद्विभाजक का प्रयोग करेंगे। देख लो ये पॉइंट है, इनका थोड़ा सा आधा ले लो इतना, ठीक, और प्यार से काटो, ले भाई तू कट जा, कट गया। इसको भी यहां पर से काट दो, ये कट जो पॉइंट मिला, ठीक है। नीचे भी सर काटना पड़ेगा, हाँ जी नीचे भी काट दीजिए, और यहां पर इससे भी देखो ये जो कट पॉइंट मिला बच्चा आपको, आप चाहे तो ऐसे करके लंब समद्विभाजक भी कर सकते हैं, लेकिन मैं बोलूंगा यार ये ज्यादा कचरा लगेगा तो ऐसा ना करो, नहीं अच्छा लगेगा, नहीं ज्यादा कचरा अच्छा ना, ना लगता है, स्टैंडर्ड बनाना है ना तो कचरा मत करो। यहां पर आपको पॉइंट मिल गया, क्योंकि हम ये अपने फायदे के लिए ही कर रहे हैं। पूछो ना क्यों, क्योंकि हमको तो सेंटर चाहिए, जो वृत्त से क्या करेंगे, ये हमको वृत्त बनाना है। यहाँ पे देखो ये तकरीबन इसको मैंने यहाँ और इसको यहाँ, ओ देखो ना देखो ना देखो ना देखो ना, देखो ना, थोड़ा सा इधर उधर हो जाता ना तो, तो दिक्कत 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 दिक्कत। देखो ना मैं कितना प्यार कर रहा हूं इनके साथ, ठीक ठीक ठीक। ना मुलाकात होते तो मोटा कर दो भाई, हाँ जी, एक मुलाकात जरूरी है सनम, नहीं मतलब मुलाकात का मतलब अगर ये जो पॉइंट है ना, अगर हमसे ये नहीं होता ना तो हम थोड़ा वहाँ पे मोटा कर देते हैं, पूछो ना का है, ताकि पूरा का पूरा दिखे। देखो अब मिला ना, ये हमारा सेंटर हुआ, यही तब बउआ सेंटर है, केंद्र वो मिला। इसी के लिए लंब समद्विभाजक, ये कोई खास बात नहीं था। ये नहीं बोला था कि आप लंब समद्विभाजक ही करें भाई, ऐसा कुछ नहीं बोला। वृत्त खींच दीजिएगा, फिर ए जो बिंदु होगा ना उस पर स्पर्श रेखा खींचे। अरे हमारा नजरिया एक गया कि बाबा रे एक्चुअली जो है ना ये इस पर हम एक स्पर्श रेखा यहाँ से ऐसे, एक्चुअली मैं एक मिसाल के तौर पे यूं ऐसे करके खींचता, लेकिन मैंने देखा एगो तो पहले से खींचा हुआ तो साला जबरदस्ती इसमें काहे टांग रहा है, रहने दे एगो, एगो और खींच दो, जबरदस्ती टांग मत रहो। एगो वृत्त यहाँ पर ये है प्राय, इस पर एक वृत्त खींचो। सर आप क्यों ऐसा कर रहे हैं, कोई रीजन? अरे बाबा बोल ले इसलिए, अपने मर्जी से कुछ थोड़ी नहीं कर रहे हैं, बोला गया क्वेश्चन, ठीक। मैंने इस पर एक खींच दिया, ठीक, हाँ जी, इस पर तो पहले से एगो था ही, तो इसीलिए हमने कोई इस पर तरीका, इस पर तो है ही एगो, खाली इस पर एगो खींच दिया। अब देखो ए बी सी, अब इस वृत्त पर जो स्पर्श रेखा खींचा, आपको अगर कोई नाम देना है तो दे दियो, कोई नाम देना है इस कट पॉइंट का, क्या नाम दे दे, ए बी सी डी तो हो ही गया, पी नाम दे दीजिए अगर आपको देने की इच्छा है तो, टी वन भी नाम दे सकते। अब देखो सर अब तो हमने इसको कर दिया, अब इसमें क्या लिखे सर, बउआ रचना के चरण लिखना है ना, तो हम यहाँ पे रचना के चरण लिख देते हैं, बड़ा जल्दी जल्दी लिखेंगे, रुकिए। ये देखिए हमने रचना के चरण कर दिया, बीसी बराबर का 8 सेंटीमीटर का एक रेखा खींचा। सर ये क्या मसला है, देखो बीसी बराबर 8 सेंटीमीटर का ये रेखा हो गया, ठीक, ओके जी। अब दूसरा काम किए थे, बिंदु बी पर जो है ना 90 डिग्री का कोण काटे थे, 90 डिग्री का कोण बनाया।
ठीक, जो ए बी को हमने 6 सेंटीमीटर ले ही लिया था, अभी नगदे में ए बी बराबर 6 सेंटीमीटर लिया। फिर काम किया तीसरा नंबर पे, बी से डी को मिलाया ताकि ये 90 डिग्रिया बने ना, बोला था वो बी से डी पर रेखा खींचे जो एसी पर लंब है। ये क्या बाबू, एसी पर क्या है, ये लंब है ना, परपेंडिकुलर है ना, ओके सर। बीसी, बीसी को लंब समद्विभाजक किया, बाबा ये बीसी था, लंब समद्विभाजक है कि हमको वृत्त खींचना था तो लंब समद्विभाजक किए, जो हमको ओ की प्राप्ति हुई। नहीं, अब ओ मिल गया तो हमको क्या होगा, मतलब वृत्त खींचना आसान है। केंद्र ओ से बी सी डी से गुजरता एक वृत्त खींचा, हाँ जी, इस वृत्त के ए बिंदु से, ये जो ए मिला था इस वृत्त के ए बिंदु से ए पी और ए बी दो स्पर्श रेखा खींचा। क्वेश्चन में यही कह रहा था कि बाबा रे बी सी डी से जो है गुजरता वृत्त खींचिए, ए बिंदु से स्पर्श रेखा खींचे। हमने भी वही किया, स्पर्श रेखा खींचा। सर जी इतना स्पर्श रेखा एक ही वो में वही हो गया, तो दिखाने की आवश्यकता नहीं था, ठीक है। चलिए, तो ये बारह था। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। देखिए हमारे पास तेरह नंबर, ये बहुत आसान क्वेश्चन है। एक रेखा खंड पी क्यू खींचे, जैसे बोला वैसे, मैं कुछ नहीं करूंगा भाई, कोई नया काम नहीं करूंगा, ये जो बोल दिया मैं वही करूं भाई, जो हुक्म मेरे गुरुजी। चलिए अब देखिए मेरे पास तेरह नंबर क्वेश्चन है, बोला बाबा रे A B P Q, P Q आठ सेंटीमीटर खींचे। हम क्वेश्चन इतना ही पढ़े और काम करना है स्टार्ट। मैंने आठ सेंटीमीटर खींच दिया, ठीक है सर, आपने आठ सेंटीमीटर खींचा। ओह, उसके बाद कहता पी को केंद्र लेते हुए, इसको आप केंद्र ले लीजिएगा, ये आठ सेंटीमीटर केंद्र लेते हुए हमारे पास क्वेश्चन है, आपके पास अगर क्वेश्चन नहीं है तो बाबू क्वेश्चन का इंतजाम कर ले, ताकि तभी तो बनाइएगा। पी क्यू आठ सेंटीमीटर खींचिए, मैंने खींच दिया भाई। इसके बाद पी को केंद्र लेते हुए चार सेंटीमीटर का त्रिज्या, पी को केंद्र लेते हुए, यार पी को केंद्र लेना है और चार सेंटीमीटर भी लेना है, यार चार सेंटीमीटर हो जाएगा, नहीं होगा तो मतलब साइड गली में कर दिए थे इसीलिए, ठीक है, चार सेंटीमीटर नाप लेते हैं अपन। हाँ हाँ मेरा हो गया जी, और आ गया, आ गया, देखो ना आ गया जी। आएगा नहीं तो काम कैसे होगा यार, चार सेंटीमीटर भी बहुत बड़का होता है क्या? ठीक है जी, आपने चार सेंटीमीटर का ये काम कर लिया। हो सकता है मेरा थोड़ा सा ये इधर उधर हो जाता है तो इसके लिए इधर उधर हो जाए, तो फिलहाल आप देख लीजिएगा। ये चार सेंटीमीटर का हमने खींचा। आगे बोला था, ये छोटा आगे बोला था बाबा रे चार सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींच लीजिए, क्यू को केंद्र लेते हुए तीन सेंटीमीटर के त्रिज्या का दूसरा वृत्त खींचे, मतलब इसको जो है ना तीन सेंटीमीटर पे, हमने भी ऐसा ही किया और इसको तीन सेंटीमीटर माप लिया। देखो ना यह हुआ, ये इधर उधर भाग रहा है, ठीक है। चलिए इसको तीन सेंटीमीटर पे हमने इनको तीन सेंटीमीटर पे माप दिया जी।
देखो तो कैसे कैसा हो जाता है, ठीक है, लेकिन दिक्कत नहीं होगा, आप पेंसिल का प्रयोग करिएगा ना तो मिटाना भी आपके लिए आसान होगा। ये चार सेंटीमीटर, ये तीन सेंटीमीटर, ये चार सेंटीमीटर। फिर कहता है दूसरा वृत्त खींचे, प्रत्येक वृत्त पर एक दूसरे वृत्त के केंद्र से स्पर्श रेखा खींचे। यार स्पर्श रेखा खींचने के लिए तो हमको लंब समद्विभाजक करना पड़ेगा ना, ना नहीं करेंगे तो चलेगा जी। आप यहां पर से केंद्र है ना, इस केंद्र से इस पर स्पर्श रेखा खींचे, इस क्यू से केंद्र से बोल दिया, छोटा बोल दिया कि बुआ केंद्र से खींचे, हमने भी केंद्र से मिल दिया, ठीक, हाँ जी। अब इस पर अपन क्या करेंगे, इस पर मिला देंगे केंद्र से, एक दूसरे के केंद्र से। सर ये तो बड़ा आसान निकला, कुछ करने की जरूरत तो नहीं पड़ा। अब इसके केंद्र से, हाँ ये देखिए मिल गया ये, और इस वाले से आप इसको मिला दीजिए। अभी बस इसका आप रचना के चरण ही लिखना बाकी है, बाद बाकी कोई ऐसी चीज नहीं है, नहीं हो गया ये। ये जो बना बच्चा आपका क्या बन गया, ये क्वेश्चन का आपका सॉल्यूशन बन गया। अब इसमें एक रचना के चरण लिखना पड़ेगा, बाद बाकी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक हो गया ना ये, हाँ बिल्कुल हो गया। चलिए रचना के चरण में हमने क्या किया कि PQ का 8 सेंटीमीटर हमने खींचा, P को केंद्र लेते हुए 4 सेंटीमीटर की त्रिज्या तथा दूसरा इसको Q को केंद्र लेते हुए 3 सेंटीमीटर के त्रिज्या का एक वृत्त खींचा। केंद्र P से, देखो ना यहां लिखे हुए हैं, तीन मैंने लिखा, केंद्र P से दो स्पर्श रेखा PT1 PT2 तथा केंद्र Q से भी दो स्पर्श रेखा QT3 QT4 रेखा खींचा। यही कहना था बुआ ने ऐसा करने के लिए, ठीक। तो ये हो गया जी। अब चौदह नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह, चार सेंटीमीटर की त्रिज्या वाले वृत्त पर छह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले सकेंद्रीय वृत्त के किसी बिंदु से स्पर्श रेखा, किसी बिंदु से स्पर्श रेखा खींचे। सकेंद्रीय वृत्त का मतलब होता है बच्चे वृत्त के अंदर वृत्त, चार सेंटीमीटर की त्रिज्या वाला। बउआ जैसा क्वेश्चन बोलो ओने कर तो पहले चार सेंटीमीटर बोला तो चार सेंटीमीटर माप ले, ये तो सबसे आसान क्वेश्चन है। चार सेंटीमीटर लो, चार सेंटीमीटर हो गया, ठीक। अब आप इसका वृत्त खींच लीजिए, यूं करिए, वृत्त तो खींचने आता है ना भाई, हाँ हाँ क्यों नहीं, ऐसे करिए, खींच दिए। फिर क्या था बउआ, सकेंद्रीय का मतलब उसी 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 केंद्र से, इसी से त्रिज्या वाले सकेंद्रीय वृत्त किसी बिंदु से, कहा गया यार किसी बिंदु से छह सेंटीमीटर की त्रिज्या। अब मैं इसको और माप लूंगा, बढ़ा लूंगा, छह सेंटीमीटर कर दूंगा, हो गया, देखो ना छह, छह सेंटीमीटर। अब मैं इसी से, इसी पॉइंट से छह सेंटीमीटर के वृत्त का सर ये तो बड़का हो गया आपका, क्या कीजिएगा हो महाराज साहब, बड़ा हो गया तो बड़ा हो गया, ये छह सेंटीमीटर भ गए। फिर कहता है वृत्त के किसी बिंदु से स्पर्श रेखा खींचे, हम चाहे तो इधर से, हम चाहे तो इधर से, आपकी जिधरो इच्छा उधरे से आपकी क्रिया, अब स्पर्श रेखा खींचे, नहीं सर हम इधर से खींचेंगे। और कत्ते दूरी उरी नहीं बोला यार, सकेंद्रीय बिंदु चार सेंटीमीटर वृत्त के किसी बिंदु, अच्छा वृत्त के किसी बिंदु से, तो बड़ा अच्छी बात है जी, वृत्त के किसी बिंदु से, वृत्त के किसी बिंदु से, मान लीजिए इस बिंदु से, ठीक, और इस पर एक स्पर्श रेखा खींच दीजिए, बन गया सर। इस पर भी एक स्पर्श रेखा खींच दीजिए, देखो ना कितना आसान था, हो गया। मन में कहीं डाउट होगा सर आप तो ऐसे डायरेक्ट खींच दिए, कोई और लॉजिक भी है क्या? कुछ नहीं, और लॉजिक होता तो आप क्या करते पता है, यहां पर से एक छोटा सा और काम कर सकते थे कि एक यहां पर से लंब समद्विभाजित करते, क्या करते, थोड़ा सा बड़ा कर दे, ये देखो मैं करके बताऊं, ये हो गया जी, लेकिन लंब समद्विभाजक करते और इसको यहां पर भी लंब समद्विभाजक करते इस पॉइंट पर, देखो हो गया, ठीक है, इस पॉइंट पर भी कर देते होंगे, हाँ जी हाँ जी, यहां पर भी। अब इसको जो है आप ज्यादा से ज्यादा ऐसे करके मिला लेते, बहुत सारी बुक में ऐसे भी है, इसीलिए बता देते बच्चा कंफ्यूजन ना पड़े। ये ये जो सेंटर मिला, इस सेंटर से आप एक काम कर सकते थे कि कट पॉइंट निकालते या फिर एक वृत्त खींचते, दोनों में से कोई एक काम करते। हम लोग सिर्फ कट पॉइंट इसलिए बच्चे निकालते, अगर यहां से आप एक छोटा सा ऐसे करके वृत्त खींचते, ये जो वृत्त खींचा गया असल में ये देखो यही कट पॉइंट है ना, ये कट पॉइंट है ना, तो यहीं पर से फिर ऐसे करके वृत्त खींचते और यहाँ पर से इसको वृत्त खींच लेते, हो गया। तो ऐसे भी बन गया तो कोई दिक्कत नहीं है, पहले जैसे बनाए थे वैसे भी बना तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब इसके रचना के चरण, सर इसको मिटाए नहीं, कोई दिक्कत नहीं, ये भी ठीक है, ऐसे भी बना सकते हैं, <laughs> इसीलिए बता दिए थे। हाँ जी, अब रचना के चरण इसमें लिखते हैं। देखिए ये रचना के चरण है, इसमें जो है आपने छोटा सा काम किया था वही लिखे, चार सेंटीमीटर छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो अस, दो सकेंद्रीय वृत्त, अच्छा सकेंद्रीय के लिए ऐसे होना चाहिए, सकेंद्रीय वृत्त के रचना किया, नहीं चार सेंटीमीटर छः सेंटीमीटर, बड़ा बिंदु P से, अच्छा एक्चुअली यहाँ पे बड़ा मतलब एक्चुअली ये व्यास है, जो वृत्त का व्यास OP है, जो बिंदु P से T1 और T2, देखो ना दो स्पर्श रेखा खींचा, यही बोला था वो बाहर के किसी वृत्त के किसी बिंदु से दो स्पर्श रेखा खींचे, यही करने के लिए बोला था, मैंने ये चीज कर दिया। चलिए अब क्वेश्चन हमारे पास पंद्रह नंबर, ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ये नया ऐड किया गया है किताब में, ठीक है। तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए, इसके किसी बढ़ाए गए व्यास पर केंद्र से 7 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित दो बिंदु P और Q लीजिए। इन दोनों बिंदुओं से वृत्त पर स्पर्श रेखा खींचे। देखिए क्वेश्चन को समझना बहुत आसान है, क्योंकि मैं जैसे क्वेश्चन पढ़ूंगा काम करूंगा। 3 सेंटीमीटर के त्रिज्या का एक वृत्त खींचे। देखो मैं यहां पर क्या कर लेता, 3 सेंटीमीटर की वृत्तिया का क्या करता, एक वृत्त खींच लेता जी। हाँ तकरीबन यहां पे करें, ठीक कर दीजिए। हाँ जी हो गया, ठीक है सर। अब इसमें क्या कीजिएगा, इसमें कुछ नहीं, ये जो सेंटर है ना बच्चे, आपको कहता है इस सेंटर से जो है 7 सेंटीमीटर व्यास की बात हो रही है, तो व्यास मतलब त्रिज्या आधा आधा होता है, व्यास का मतलब ये बढ़ा दीजिए, इधर 7 सेंटीमीटर बढ़ाइए और इधर 7 सेंटीमीटर बढ़ाइए, मतलब 14 पर ले जाइए। और इस P और Q इसका नाम दे दीजिए अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। 7 सेंटीमीटर की दूरी पर से दो बिंदु P और Q लीजिए, मैंने दो बिंदु P और Q लिया, दोनों बिंदुओं से वृत्त पर स्पर्श रेखा खींचे। बउआ यहां से एक स्पर्श रेखा खींचना, यहां पर से, तो इसके लिए मैं क्या करता, स्पर्श रेखा के लिए एक समद्विभाजक कर लेता, इसी बिंदु से स्पर्श रेखा खींचना है, तो ये इतना है तो इससे थोड़ा ज्यादा यहां और यहां, और भाई यही सेंटर है ना इसका, हाँ, और इस सेंटर से जो है मैं यहां और इस वाले को यहां पे देखते हैं, यहां हो गया, बस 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 हो गया। तो इसे अपन यहाँ पर मिला दे, नहीं ऐसा नहीं, एक्चुअली इसे यहाँ से कट मार दीजिए। अब जो आपका पॉइंट मिला, क्या पॉइंट मिला मुझे ये बताइए। मैं पॉइंट के लिए एक चीज़ है, ये जो मिला, आप चाहे तो लंब समद्विभाजक कर सकते हैं, लेकिन कचरा दिखेगा मत कीजिए। और यहाँ से एक वृत्त खींच लीजिए, वृत्त खींच लीजिए, हो गया। देख लीजिए, माप कर देख लीजिएगा, पूरी बराबर होनी चाहिए। अगर धरती मतलब ये बराबर नहीं है तो फिर कैसे होगा, ठीक। ये कट, एक कट, दूसरा कट, ये मुलाकात हुआ, यहां से अपन खींचेंगे जी। पहले कट तो यहां पे कटने दीजिए, एक यहां पर भी है ना, इसका भी लंब समद्विभाजक कर लीजिए। इस पॉइंट से ये ज्यादा से इतना इतना तकरीबन, और अपन यहां से इसको क्या करेंगे, मिला देंगे। मिल गया, ठीक है जी। अब देखिए गुरु, यहां पर से जो है इसको मिलाई, यार यही था, हाँ यही था शायद, ठीक। और इस पॉइंट से जो है यहां, अभी जो कट मिला है आपको क्या मिला देखो तो, ये जो कट है इस पॉइंट को देख लीजिए बराबर है कि नहीं। अगर बराबर नहीं है तो फिर आप कोशिश कीजिए कि इत्तू सा इत्तू सा भी मतलब इधर उधर ना करे, और ना बराबर नहीं हो पाएगा, ठीक।
बन गया। देखो एक कट मिला आपका इस छोटकी त्रिभुज पे जो कट है वो, ठीक, मिला दीजिए। एक मिलाइएगा यहां पर से, इसी पे मत मिलाइए, यहां इस वाले पे देखो तो सही, मैं मिलाता ना जी, देखो ना यह मिला यार, थोड़ा सा तो इधर हो जाए, हाँ मिल गया, ठीक। एक पॉइंट इस वाले को मिलाइए, हाँ जी मिल गया ये। दूसरा पॉइंट क्यू वाले से बोला था, इस वाले से नहीं, क्यू वाले से जिससे बोला था हम उसी से ना मिलाएंगे जी, हाँ यहां मिला दीजिए। उसके बाद इस पॉइंट को इससे मिलाइए, पेंसिल का प्रयोग करिएगा, मामला अगर गड़बड़ाए तो मिटा भी सकते हैं, इससे अगर मामला <laughs> गड़बड़ाया तो मिटाना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है, ठीक। हाँ जी, ये नाम दे दीजिए, क्या नाम दे दे, आर एस नाम दे दे, <laughs> आर और ये एस, इसका नाम टी वन दे दे, इसका नाम टी टू, ये टी थ्री और ये टी फोर, सब तो हो ही गया। रचना के चरण भी लिख डालते हैं, तो बस एक मिनट में अपन लिख। चलिए देखिए इसमें हमने क्या काम किया। पहला, ये एक्चुअली लिखा गया था सही, पहला तीन सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की रचना किया, ये तीन सेंटीमीटर की त्रिज्या वाले एक वृत्त की अपन रचना कर दिया। केंद्र ओ से, ये ओ से बढ़ाए गए, देखो ना बढ़ाए गए व्यास पर केंद्र से सात सेंटीमीटर की दूरी पर दो बिंदु P और Q लिया, ठीक है सर। P और Q दो वृत्त की रचना किया जो केंद्र S और R है, S और R है, ठीक। इसके बाद वृत्त पर देखो ना बच्चे, पी टी वन तथा पी टी टू और क्यू टी थ्री तथा क्यू टी फोर स्पर्श रेखा खींचा। एक्चुअली जो है ये P से T one, P T two, Q T three, Q T four स्पर्श रेखा खींचा। यही बोल रहा था बाबू, आप स्पर्श रेखा खींचे। तो ये पंद्रह नंबर क्वेश्चन था जो आपका क्या हो चुका है बच्चे, फाइनली सॉल्व हो चुका है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखेंगे, फिर हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Okay, take care.